फ्रेंड्स, मैं doctor Naveen Ailawadi, pulmonologist and TB physician, आज आपके सामने एक टॉपिक पे वीडियो लेकर के आया हूँ जो मेरे व्यूअर का क्वेश्चन है। उनका क्वेश्चन था कि एक महीने तक मैंने TB की दवाई ले ली है, मेरी खांसी ठीक नहीं हो रही है। तो इन्होंने इतना अच्छा प्रश्न पूछा और मेरे लगातार जो clinic पे पेशेंट आते हैं वो भी यही प्रश्न पूछते हैं, तो मुझे लगा मेरे को इस टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक कि क्या एक महीना TB की दवाई लेने पे खांसी ठीक हो जाती है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का उत्तर देने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहूँगा कि TB दो प्रकार की होती है। एक पल्मोनरी TB होती है जिसे हम लंग्स की TB बोलते हैं, दूसरी एक्स्ट्रा पल्मोनरी TB होती है जो लंग्स के बाहर की TB होती है। तो TB बॉडी के किसी भी ऑर्गन में हो सकती है, जो लंग्स के बाहर की TB होती है किसी भी ऑर्गन में हो सकती है एक्सेप्ट हेयर एंड नेल। तो हेयर एंड नेल को छोड़ के बॉडी के किसी भी ऑर्गन में हो सकती है और लंग्स के बाहर की होती है तो हम उसको एक्स्ट्रा पल्मोनरी TB बोलते हैं। तो जो खांसी का लक्षण है वो पल्मोनरी TB में मिलता है। तो जनरली कुछ पेशेंट में क्या होता है कि जो पल्मोनरी TB के होते हैं या एक्स्ट्रा पल्मोनरी TB जो लंग्स के बाहर पानी आ जाता है उसे भी हम एक्स्ट्रा पल्मोनरी TB मानते हैं, क्योंकि फेफड़ों लंग्स के बाहर जो झिल्ली होती है, जो प्लूरा की लाइनिंग होती है, उसमें जो पानी भरता है वो लंग्स के बाहर की TB मानी जाती है। हालांकि प्लूरा लंग से ही चिपकी होती है, लेकिन हम उसे कहते हैं एक्स्ट्रा पल्मोनरी TB है, उसमें भी खांसी होती है। और जो पल्मोनरी लंग्स की होती है उसमें भी खांसी होती है। तो TB कई कई तरीके से लंग को इन्वॉल्व करती है। कुछ एक पेशेंट में तो एक छोटा सा निशान आएगा, जैसे राइट लंग में ऊपर की तरफ बहुत कॉमन साइट है, और कुछ एक पेशेंट में पूरे बड़े बड़े जख्म हो जाते हैं, दोनों दोनों लंग्स में पूरे TB के इतने ज़्यादा जख्म हो जाते हैं कि एक तरीके से जो TB का बैक्टीरिया होता है, जो बेसिलाई होता है, वो लंग टिश्यू को खा जाता है, इनगल्फ कर लेता है धीरे धीरे, तो वो खोखला सा हो जाता है लंग वहाँ पे। और जब खोखला होता है तो कहीं कहीं पे एयर आ जाती है। तो अगर इस तरीके का पैटर्न है तो जब तक कि वो लंग हील ना हो जाए, यानी कि लंग को जो चोट पहुंची है, जो घाव बने हैं, जो लंग टिश्यू डैमेज हो गया है, जब तक वो 80 टू 90% लंग टिश्यू हील नहीं हो जाएगा तब तक पेशेंट की खांसी ठीक नहीं होती। तो ये निर्भर करता है कि खांसी कितनी ज़्यादा फैली हुई है। तो आप अपने डॉक्टर की सलाह लीजिए। और ज़्यादातर पेशेंट में जो माइल्ड TB वाले पेशेंट होते हैं उनमें ज़्यादातर पेशेंट में एक महीने में या दो महीने लगते हैं खांसी ठीक होने में, ठीक है। तो मिनिमम एक महीना तो लगता ही है। तो जनरली एक महीने तक खांसी ठीक किसी की नहीं होती TB की दवाई से, लेकिन हाँ एक से दो महीने में उनकी खांसी ठीक हो जाती है जिनको TB हल्की है, थोड़ी है, ठीक है। लेकिन जिनकी TB ज़्यादा है, लंग डैमेज हो गया है, तो जब तक 80% लंग डैमेज कवर नहीं हो जाएगा तब तक खांसी जनरली ठीक नहीं होती। तो कभी-कभी पाँच या छः महीने भी लग जाते हैं खांसी ठीक होने में। या पेशेंट को प्लूरा है, प्लूरल TB है, TB प्लूरेसी जिसे बोलते हैं, प्लूरा में पानी आ जाता है जो TB वाला होता है। तो कभी-कभी क्या होता है वो पानी धीरे-धीरे सूखता है और पेशेंट को कभी-कभी डॉक्टर को स्टेरॉइड की दवाइयाँ भी देनी पड़ती हैं उस पानी को सुखाने के लिए। तो जब तक वो पानी ज़्यादा मात्रा में सूख नहीं जाता तब तक पेशेंट को खांसी आ सकती है। अब खांसी आती क्यों है? क्योंकि जो कुछ खांसी के रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है, तो जो खांसी होती है वो एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है बॉडी का। या तो जो सिक्रीशन भर जाते हैं अंदर हमारे ब्रोंकस में, जो पाथवे होते हैं एयर के, या तो सिक्रीशन भर जाते हैं तो बॉडी ट्राई करती है उनको निकालने का खांसने के जरिए, या फिर हमारे कफ रिसेप्टर होते हैं जो पेराइटल प्लूरा और विसरल प्लूरा लंग की जो कवरिंग होती है उनके ऊपर कफ रिसेप्टर होते हैं, और लंग पेरेनकाइमा में भी होते हैं कुछ एक कफ रिसेप्टर होते हैं। वहाँ पे अगर कुछ भी चीज़ टच होगी, जैसे मैकेनो रिसेप्टर होते हैं, मैकेनिकल यानी कि मैकेनिकली कुछ चीज़ टच हो रही है तो मैकेनो रिसेप्टर बोलते हैं, या कोई केमिकल रिलीज हो रहे हैं तो केमिकल रिसेप्टर होते हैं। तो मैकेनो एंड केमिको रिसेप्टर होते हैं, वो एक्टिवेट होते हैं तो वो हमारा ब्रेन को जाता है इम्पल्स, ठीक है, ब्रेन को इम्पल्स जाता है तो खांसने से पहले पेशेंट क्या करता है, एक लंबा सांस लेता है। कभी भी खांसी आती है तो एक तो ब्रेन क्या रेस्पिरेटरी मसल को संदेश भेजता है कि आप सांस लो, पहले पहले सांस लेंगे, सांस जब लंबा लेंगे उसके बाद ही खांसी करेंगे। फिर फोर्सफुल एक्सपिरेशन होता है। एक्सपिरेशन मतलब जब हवा छोड़ते हैं तो ब्रेन से रिसेप्टर जाता है कि पहले तेजी से सांस लो, फिर जोर से झटके से सांस छोड़ो। तो पहले तो इंस्पिरेटरी मसल काम करती हैं, फिर एक्सपिरेटरी मसल काम करती हैं दो या तीन बार झटके से। तो एक कफ रिफ्लेक्स जिसको बोलते हैं, ये पाथवे होता है रिफ्लेक्स का, तो कफ रिफ्लेक्स का पाथवे एक्टिवेट होता है और पेशेंट <coughs> खांसी करता है ताकि उसके सिक्रीशन निकल जाए। या ये इंडिकेशन होता है कि something is wrong inside our body, या तो इंडिकेशन होता है या प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है और डिफेंसिव मैकेनिज्म होती है सिक्रीशन बाहर निकालने के लिए। तो ऐसा हो सकता है कि TB अभी आपके लंग में बची हो, या फिर कुछ पेशेंट होते हैं जिनको TB के साथ ब्रोंकाइटिस भी हो जाता है, जैसे हम एलर्जी बोलते हैं फेफड़ों की, या अस्थमा भी हो जाता है। तो आप अपने डॉक्टर की, Pulmonologist की, जो चेस्ट फिजिशियन होते हैं उनकी सलाह लीजिए, वो आपको बताएंगे कि कफ का क्या रीज़न है। वैसे जनरली TB में एक या दो महीने लगते हैं जिनकी लंग डैमेज थोड़ा होता है, और तीन या चार महीने या पाँच महीने तक लग सकते हैं ठीक होने में खांसी को, अगर लंग डैमेज ज़्यादा है तो। तो खांसी एक ऐसी चीज़ है जो सबसे लेट में ठीक होती है, सबसे लेट जाती है। सबसे पहले फीवर ठीक होता है, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी ठीक होती है, और सबसे एंड में खांसी ठीक होती है। और जब खांसी ठीक होती है पेशेंट का वज़न भी तभी बढ़ता है। तो ये भी प्रश्न पूछते हैं कि वज़न कब बढ़ता है, और कुछ एक पेशेंट का तो वज़न जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ता है क्योंकि पहले से उनका वज़न कम होता है, ठीक है। तो खांसी ठीक होना और वज़न का बढ़ना ये सबसे लेट में आती हैं चीज़ें। तो आप घबराइए नहीं, अगर खांसी ठीक नहीं हो रही है आप अपने डॉक्टर की, Pulmonologist की सलाह लीजिए, वो आपको इसका करेक्ट जो रीज़न है वो बताएंगे और इसका ट्रीटमेंट आपको बताएंगे। I hope friends ये वीडियो आज मैंने काफ़ी डिटेल में बनाया है, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, धन्यवाद।